Hello everyone, welcome back to Proxy Gyan. मेरा नाम शबाज है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम डिस्कस करने वाले हैं ambergris के बारे में। जी हाँ, आपने सही सुना, what is ambergris वो आज हम पढ़ेंगे और क्यों इतना Valuable है उसके बारे में भी आज मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि रिसेंटली इसके जो स्मगलिंग केसेस बाहर आए हैं, क्योंकि महाराष्ट्र पुलिस ने, मुंबई पुलिस ने इस कई लोगों को, I think पांच लोगों को जो है अरेस्ट किया है, क्योंकि ये लोग जो है इसको स्मगल करना चाहते हैं। और इसकी इंटरनेशनल मार्केट की वैल्यू हम जानेंगे और क्यों अचानक से ये न्यूज़ में आ गए, सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं वन बाय वन। तो बिफोर we proceed मैं आपको एक छोटा सा अपडेट देना चाहता हूँ, उसके बाद हम हमारे लेक्चर को स्टार्ट कर देंगे दोस्तों।
Hi, this is Veronica. अब आप मेरे साथ one on one Zoom session book कर सकते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम काउंसलिंग के लिए। जिस तरह आपके बहुत सवाल रहते हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए क्या ऑप्शनल लिया जाए, आंसर राइटिंग कैसे किया जाए, उसके लिए मैं आपको काउंसलिंग दूंगी आपके पर्सनल स्ट्रेंथ्स और वीकनेस पे based. So see you there only on proxygyan dot com. Thank you.
तो जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, हमारे जो एक्सपर्ट एजुकेटर है विरोनिका जी, उनके ज़रिए से आपको एग्जामिनेशन काउंसलिंग दी जाएगी। आप हमारा website W W dot Proxy Gyan dot com visit कर सकते हैं, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। अपने टाइम और रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप अपने सेशन को बुक कर सकते हैं दोस्तों। तो लेट्स बिगिन आवर लेक्चर। तो पास्ट फ्यू वीक्स में कुछ ऐसे केसेस बाहर आए हैं जहां पे आपने पढ़ा होगा न्यूज़ आर्टिकल्स में कि मुंबई पुलिस एक ऐसी गैंग को अरेस्ट किया है जो फाइव पर्सन की गैंग है, जो एक ambergris को सेल करना चाहते हैं और whale vomit भी इसे कहते हैं। सो, क्यों इतना Valuable है मार्केट में और क्या है ये ambergris, this is also very important. देखिए, ambergris is nothing but एक French वर्ड है जो कि grey amber को यूज़ किया जाता है, okay, and it's generally refer to the whale vomit. Vomit in the sense जो भी आप खाते हैं, you know, whatever excess food will come out. इसी तरह एक sperm whale एक स्पीसीज है whale की, वो क्या करती है दिन सारी जो है एक it's several thousands of squid beaks a day, okay. जैसे आप यहाँ पे इमेज पे भी देख पा रहे हैं, स्क्विड एक ऑक्टोपस जैसा रहता है, राइट। तो उस खाने की वजह से क्या है, वो whale के स्टमक में, इंटेस्टाइन में एक ambergris को क्रिएट किया, you know, develop होता है। तो वो एक्सक्रीटिव, एक्सक्रीटरी प्रोसेस में whale उसको बाहर निकाल देता है। बट इसकी बहुत वैल्यू होती है दोस्तों, okay? क्योंकि कई सारे लोग अगर एंशिएंट इजिप्शियन में आपको आगे बताऊंगा, ये इसको, uh, they are using as an incense also, perfume के जैसा भी इसको यूज़ किया जाता था। और ये जो पार्टिकल है, it's a solid waxy substance आपको रहेगा जो कि सरफेस ऑफ water body पे फ्लोट होता रहेगा जहाँ पे भी ये एक्सक्रीट करता है, राइट। एंड, uh, जो, जो एक जर्मन फिजिशियन थे, इनका नाम फ्रांस, uh, था, जो कि 1783 में पहली बार इसको देखा गया था। तो उन्होंने ये कहा है देखकर कि ये एक प्री नेचुरली हार्डन whale डंक है। जैसे कि आप, uh, देखते आ रहे हैं कि काउ डंक किस तरह से रहते हैं, नथिंग बट एक एक्सक्रीटा ऑफ एनिमल आप कह सकते हैं। बट whale का जो एक्सक्रीटा है वो भी बहुत Valuable है।
बिकॉज ये कई लोगों का कहना है कि एक फ्लोटिंग गोल्ड है ये, ओके। तो एक केजी का अगर आप इसका रकम देखेंगे तो it will cost around one crore in the international market. Can you imagine, अगर किसी को इसके हाथ लग जाए, अगर ये स्मगल करे इंटरनेशनल मार्केट में, तो ये करोड़ से भी ज़्यादा इसको पैसे मिलेंगे। इस तरह हमारे मुंबई पुलिस का कहना है, जो इन्होंने अरेस्ट किया था लोगों को, और इसको क्या कहते हैं, फ्लोटिंग गोल्ड भी कहते हैं। तो मेन मकसद क्या है, क्यों इसी इसका इतना वैल्यू है? बिकॉज इसके ज़रिए से जो है Perfume मार्केट में बहुत ही बूम मिल सकता है। यहाँ पे जो कई सारे फ्रैगनेंस को क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि मस्क हो गया, जो डीर के अंदर एक पाया जाता है, राइट, मस्क डीर, उसको मार के भी कई सारे इलीगल एक्टिविटीज़ किए जाते हैं सिर्फ वो Perfume के लिए। एंड ये ऐसा माना जाता है कि दुबई मार्केट में इसकी बहुत डिमांड है, बिकॉज ऑब्वियसली वहाँ के जो शेख लोग हैं और जितने भी अरब कंट्रीज़ हैं वहाँ आसपास के, so they will use most valuable perfumes, right. उनको बहुत महंगे महंगे Perfume यूज़ करने की आदत है, उनके पास जो बहुत सारा पैसा रहता है, तो इस इस तरह के जो पार्टिकल्स को लोग स्मगल करते हैं और उनको इंटरनेशनल मार्केट में एक करोड़ से ज़्यादा भी वैल्यू मिलती है, ओके। एंड जैसे मैंने आपको बताया एशियंट इजिप्शियन से ये चलता आ रहा है, ये भी ये लोग Perfume की तरह यूज़ कर रहे थे। और इसके अलावा it it can also be used in some traditional medicine also. जो भी ट्रेडिशनल मेडिसिन्स हैं, जो जो दवाई बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, वहाँ पे भी इसका बहुत ज़्यादा डिमांड है। बट क्या कोई लाश है इसको रोकने के लिए, क्या गवर्नमेंट रेगुलेट कर रही है हमारी स्मगलिंग को, इसके बारे में हम जानते हैं। अभी तक फ़िलहाल कोई प्रॉपर लॉ तो डेवलप नहीं किया गया है, but anyhow due to its high value ambergris जो है एक टारगेट माना जाता है स्मगलर्स के लिए, बिकॉज स्पेशली जो कोस्टल एरियाज में रहते हैं, इन्होंने गुजरात का जो एग्जांपल दिया है यहाँ पे, कोस्ट लाइन ऑफ गुजरात, यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा स्मगलिंग चलती है दोस्तों। ओके, इस Sperm Whale को एक प्रोटेक्टेड स्पीसीज भी माना गया है और hunting of this whale is not at all allowed, याद रख लीजिए आपको, हमारे इंडिया में इसको हंटिंग करना नॉट एट ऑल अलाउड है। बट ऐसा कोई प्रॉपर एक जुरिस्डिक्शन नहीं आया है अभी, प्रॉपर कोई लॉ नहीं आया है ताकि स्मगलर्स को प्रॉपर पनिशमेंट दी जाए। बट स्मगलर्स क्या करते हैं, इलीगली इसको टारगेट करते हैं fish in order to obtain this ambergris from the stomach. Okay, and is produce by an estimate एक वन परसेंट ऑफ sperm whales के अंदर इस इस तरह के आपको ambergris पाए जाते हैं, क्योंकि हाईली डिमांड है और एक बार अगर किसी को हाथ लग जाए तो करोड़ों का मालिक होगा। And what are the recent cases अगर बात करें तो रिसेंटली नियर नाइन के जी ऑफ ambergris को सीज किया गया है मुंबई पुलिस के द्वारा। और पास्ट फिफ्टीन डेज़ का अगर बात करें तो ये रिपोर्ट एक्चुअली कल ही आई थी। एंड फर्स्ट केस अगर देखें तो ढाई किलो का एक ambergris को सीज़ किया था फ्रॉम मुलुंद एरिया में। उसके बाद पुलिस का ये मानना है कि गुजरात वहाँ आसपास में कई सारे जो कोस्टल एरियाज हैं अभी भी वहाँ पे ट्रेडिंग चल रही है। एंड नेक्स्ट लोअर पलेर में भी वहाँ पे अरेस्ट किया था पुलिसों को बिकॉज इस तरह की स्मगलिंग जब चलती आ रही थी, seven point seven K G of valuable material has been obtained. तो अभी इसके ओनर्स कौन हैं और किस तरह से स्मगल किया जा रहा है, इनका कोई अभी एड्रेस नहीं मिला है।
ताकि आगे चलकर कोई रोक सके। बट एनी हाउ, गवर्नमेंट का इट्स टाइम कि इस तरह से जो एनिमल स्पीसीज हैं जो very rarely particles you know excrete करते हैं उसको प्रोटेक्शन करने की जिम्मेदारी है। अगर कोई इसे इलीगली यूज़ कर रहा है तो उसको बचाए रखना, क्योंकि आगे चलकर क्या होगा, अगर हम यहाँ पे ढील दे देंगे तो again, uh, they will start hunting also. Okay, so अनखरीब जो है आई यू सी एन को फिर इंटरफेयर होना पड़ेगा, वो स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो सकती है, कई सारे वेरियस प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो इससे पहले, uh, इंडिया पे कोई आलोचना है, हमारी government should develop, uh, new laws. तो चलिए देखते हैं आगे चलकर इसको किस तरह से ट्रेस किया जाता है और इस स्मगल्स को किस तरह से रोका जाता है। uh, तो this is about today's lecture दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको आज का मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। ठीक, बिकॉज, uh, कोई भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हो, एक छोटा सा लेक्चर होगा, इन्फॉर्मेटिव लेक्चर है आपके लिए। बिकॉज जो कि रिसेंटली न्यूज़ थी what is ambergris, आपको डायरेक्टली एग्जाम में पूछ सकते हैं, राइट। तो चलिए फिर मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर के साथ कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।